कल शाम से भारतिय जनता पार्टी आमादमी पार्टी के नेता मनीश सिसोदिया जी के खिलाफ जूटी खबरे फैला रही है भारतिय जनता पार्टी और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी मनीश सिसोदिया जी को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं उन्होंने कल शाम से ट्विटर पर, फेस्बुक पर, टीवी चैनलों पर ये खबर प्लांट कराई कि ED ने, Enforcement Directorate ने, मनीर सिसोधिया जी और उनकी पतनी की करोडों की संपत्ती जबत करी है और अटाच करी है मैं आज आप सब के सामने ED का खुद का ओर्डर रखना चाहती हूँ और आप सब के माध्यम से पूरे देश को दिखाना चाहती हूँ कि भारतिय जन्तापाटी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी किस तरह से जूट बोलते हैं यह कागस जो हैं यह enforcement डिरेक्टर रेट का खुद का ओर्डर है जो तीन जुलाई को enforcement डिरेक्टर रेट ने इशू किया था Provisional Attachment Order No. 20 by 2023 इस Attachment Order के तहत वो खुद अपने कागसों में enforcement डिरेक्टर रेट बता रही है उसने पूरी डीटेल्स दी है कि Excise Policy के investigation में इस order में उसके अंत पे एक annexure है जिसमें लिखा हुआ है schedule of properties attached जिसमें अलग अलग व्यक्तियों की जो property जो bank accounts attached हुए है उसकी details दी गई है आप खुद देख सकते हैं सबसे पहले number पर मनीश सिसोदिया जी उनकी एक property जो वसुंदरा गाजियाबाद में है जिसके बारे में ED खुद कह रही है कि उसकी कुल कीमत पांच लाक साथ हजार छे सो रुपे है 5,7,600 रुपीज और ED के order में ये खुद लिखा हुआ है कि मनीश सिसोदिया जी ने ये property 2005 में खरीदी यानी 18 साल पहले खरीदा हुआ ये उनका flat है जो ED ने अटाच किया है दूसरा ED के खुद के document के अगले पनने पर दूसरी property जो attach की है मनीश सिसोदिया जी के पत्नी के नाम पे एक मयूर विहार में flat है जो ED के कागस खुद बता रही है कि वो सिर्फ और सिर्फ उसकी value market की 65,000,000 रुपे है और वो 2018 में खरीदा गया है यानि पांच साल पहले हम ED के डॉक्यूमेंट में जब आगे देखते हैं तो जहां पे उन्होंने bank account की details दी हैं तो ये कहा है कि मनीश सिसोदिया जी का एक ही bank account है bank of बड़ोदा में जिसमें कुल मिलाकर 11,49,000 रुपे हैं और ये मैं आपको बता दू कि ये जो bank account है ये मनीश सिसोदिया जी की salary का account है जहां पे उन्हें विधायक होने के नाते हर महीने salary आती है और जो पैसा उनके bank account में है ये उनकी salary का पैसा है तो अगर हम ED के खुद के attachment order को देखें और खुद उसका हिसाब किताब लगाएं तो कुल मिलाकर 81,49,738 रुपे यानि मात्र 81,00,000 की property मनीश सिसोदिया जी की attach की है और ये ED के कागजात खुद बता रहे है ये ऐसे पैसे है ऐसी property है जो मनीश सिसोदिया जी ने अपनी मेहनत की कमाई से बनाई है 2005 में मनीश सिसोदिया जी एक पत्रकार थे अपनी उस कमाई के पैसे से अपने परिवार के रहने के लिए उन्होंने घर लिया 2005 में 18 साल पहले उनके राजनीती में आने के पहले बताए भारतिये जनता पार्टी के वो कैसे कह रही है कि करोडों रुपे मनीश सिसोदिया जी ने लिकर पॉलिसी में एक्साइस पॉलिसी में बनाए जबकि एडी खुद बता रही है कि वो मकान 2005 में खरीदा हुआ मनीश सिसोदिया जी का दूसरा मकान जो खुद उनकी सेविंग से उनकी तनख्वा के पैसे से जर्नलिस्ट के तौर पे विधायक के तौर पे मैयूर विहार में खरीदा गया बताए भारतिय जन्ता पर्टी के वो कैसे कह रही है कि इस एक्साइस पॉलिसी के बनने से चार साल पहले खरीदा गया एक छोटा सा फ्लाइट एक्साइस पॉलिसी की कमाई से कैसे बना है बताए भारतिय जन्ता पार्टी बताए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी कि जो सैलरी से पैसे आने वाला एक बैंक अकाउंट है जिसमें मात्र 11 लाक रुपे की मनीश सिसोधिया जी की जिन्दगी भर की सेविंग्स है ये कैसे एकसाइस पॉलिसी के प्रोसीड्स ओफ क्राइम से आया है भारतिय जन्ता पार्टी के जूट का प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी के जूट का खुद एडी के ओडर ने परदा फाश कर दिया है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी भारतिये जनता पार्टी मनीश से सौधिया जी को इसलिए बदनाम करना चाहती हैं क्योंकि ये वो शक्स हैं जिनोंने दिल्ली में पढ़ने वाले लाखों गरीब बच्चों को एक अच्छा भविश्च दिया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी मनीश से सौधिया जी को इसलिए बदनाम करना चाहती हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि और पार्टियों के नेताओं की तरह EDCBI का केस होने पे जेल जाने के डर से मनीश से सौधिया जी आमाद्मी पार्टी छोड़के भातिये जनता पार्ट केजरीवाल के सिपाही हैं हम सर पर कफन बांध कर निकले हैं आपके ED और CBI के डर से हम दरने वाले नहीं हैं आप चाहे जितनी धंकिया दे दो आपने जिसको जेल भेजना है भेज दो ना हम आपसे डरने वाले हैं ना हम आदमी पार्टी छोड़ के भातिये जनता पार्टी करने वाले हैं और आज इन ED के साक्षियों को देख कर मैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को कहना चाहती हूं कि अब आपको मनीश सोधिया जी से और उनके परिवार से माफी मांगनी चाहिए उनकी जूटी बदनामी करने के लिए